Hello guys, welcome to forex salary channel और इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो यहाँ पर इस वीडियो में हम बात करेंगे demo account challenge की जो फरवरी में हमने स्टार्ट किया था। तो ये रिजल्ट कुछ डिले हो गया है, कुछ यहाँ पर मैं बिजी था, कुछ टाइम नहीं मिल पाया, इसलिए मैंने सभी को वहाँ पर मैसेज भी किया था कि जो मुझसे पूछ रहे थे कि रिजल्ट कब तक आएगा। तो यहाँ पर आज हम फाइनली डिक्लेयर करेंगे कि कौन है जो यहाँ पर जो demo account challenge में विनर रहे हैं, कौन नेक्स्ट स्टेज के लिए क्वालिफाई होंगे। तो सबसे पहले एक ब्रीफ आपको बता देता हूँ जिनको नहीं पता है। यहाँ पर हंड्रेड ट्रेडर्स थे जिन्होंने demo account में ट्रेडिंग की थी फरवरी मंथ में, पूरे महीने में कुछ रूल्स के साथ जो मैंने उनको रूल्स बताए, और उनमें से जो टॉप टेन ट्रेडर्स होंगे उनको नेक्स्ट राउंड के लिए सेलेक्ट किया जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा जो नेक्स्ट राउंड होने वाला है वो कब होगा, उसकी अपडेट भी आपको यहाँ पर दी जाएगी। तो सबसे पहली चीज़, जो ट्रेडर्स यहाँ पर जो हंड्रेड ट्रेडर्स थे उन्होंने फरवरी मंथ में ट्रेडिंग की। हंड्रेड में से काफ़ी ट्रेडर्स थे जिन्होंने मोर देन टेन परसेंट वहाँ पर अचीव किया है। तो प्रॉफिट एक क्राइटेरिया है, जो पहला क्राइटेरिया कि जो प्रॉफिटेबल रहेगा वही नेक्स्ट स्टेज में जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने मोर देन एटीन ट्रेडर्स के अकाउंट को ऑब्जर्व किया जिन्होंने more than ten percent, at least ten percent यहाँ पर अचीव किया है। तो अगर आपने टेन परसेंट से भी लेस अचीव किया है तो मैं नहीं कहूँगा कि गाइज आप डिस्करेज हों, आप नेक्स्ट राउंड में अगेन पार्टिसिपेट कर सकते। आपको काफ़ी चीज़ें पता चली होंगी जब ट्रेडिंग करी होगी। कुछ मेल्स भी मेरे पास आई थी कि काफ़ी कुछ सीखने को मिला इस demo account challenge से कि क्या रूल्स और डिसिप्लिन आपको रखना चाहिए। तो यहाँ पर जो हंड्रेड ट्रेडर्स थे उनमें से एटीन ट्रेडर्स जिन्होंने टेन परसेंट प्लस प्रॉफिट जनरेट किया। अब उनमें से क्या नाम है मैं आपको बताऊंगा कि जो एटीन ट्रेडर्स रहे हैं। तो इनमें से पहला था सत्यम सेन, सौरभ राजपूत, बॉबी आर्या, सुमित बांगर, चिटकोटी आकाश, वीके बकाल, सुमित कुमार, रश्मि रंजन जेना, नीतीश कैरियर, हिदायत खान, सुनील पबोले, अनिल दुबे, मोहम्मद तरजीम और मोहम्मद शाहिद अंसारी, अजय सिंह जदाम, प्रदीप एक्स, सांगे थिले और, और जतिन चंदेरा। तो ये एटीन पीपल है जिन्होंने मोर देन टेन परसेंट प्रॉफिट वहाँ पर फरवरी मंथ में जनरेट किया demo account में। तो इन एटीन ट्रेडर्स में से इनके अकाउंट को एनालाइज किया तो प्रॉफिट ही एक क्राइटेरिया नहीं। तो पहला क्राइटेरिया प्रॉफिट था जिन्होंने प्रॉफिट जनरेट, और इन इसके बाद भी फिर अदर क्राइटेरिया है जो उनको पास करने थे। उनको रूल्स ब्रेक नहीं करने थे कि क्या नंबर ऑफ ट्रेड्स हैं जो मैंने उनको बताए हुए थे, कितने ट्रेडिंग डेज वहाँ पर ट्रेडिंग करनी है, कितना मैक्सिमम लॉस होना चाहिए, और ये रूल्स ब्रेक नहीं होने चाहिए। तो इन एटीन ट्रेडर्स के अकाउंट को मैंने एनालाइज किया और देखा तो इनमें से फाइनल ट्वेल्व ट्रेडर्स बचते हैं जिन्होंने कोई रूल ब्रेक नहीं किए। तो इनमें से अठारह में से छः ने रूल्स ब्रेक किए हैं जो, जो मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताए हैं। तो यहाँ पर बारह ट्रेडर्स जो नेक्स्ट राउंड के लिए क्वालिफाई करते हैं उनमें से हैं सौरभ राजपूत, बॉबी आर्या, सुमित बांगर, चिटकोटी आकाश, रश्मि रंजन जीना, हिदायत खान, सुनील पवोले, अनिल दुबे, मोहम्मद मोहम्मद साइद अंसारी, प्रदीप एक्स, सांगे थिले और जतिन चंदेरा। तो ये 12 ट्रेडर्स हैं जो नेक्स्ट राउंड के लिए क्वालिफाई करते हैं। तो आउट ऑफ 18 छः ने रूल्स ब्रेक किए, जो रूल्स मैंने आपको पिछले बताए थे, तो वो वहाँ पर नेक्स्ट राउंड के लिए क्वालिफाई नहीं करते हैं। अब इन 12 ट्रेडर्स के साथ तो कॉल का जो प्रोसीजर रहेगा, मैं आपको ईमेल में कांटेक्ट करूँगा और थर्टी फर्स्ट मार्च तक आपके पास कभी भी ईमेल आ सकती है और कांटेक्ट किया जा सकता है ताकि आपके साथ कॉल की जाए। और उनमें से फिर जो बारह ट्रेडर्स होंगे उनमें से पाँच या छः ट्रेडर्स को सेलेक्ट किया जाएगा और जो फंडिंग होगी वो फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट होगी, फर्स्ट वीक से। तो आप वहाँ पर आपको फंडिंग प्रोवाइड की जाएगी जो भी पाँच से छः ट्रेडर्स सेलेक्टेड होंगे और वो फिर अप्रैल मंथ से स्टार्ट कर सकते हैं अपनी ट्रेडिंग। तो जो ट्वेल्व ट्रेडर्स हैं आपके पास कभी भी ईमेल आ सकती है, तो आपको फॉलो अप करने की जरूरत नहीं है। मैं अपने टाइम कन्वीनियंस के हिसाब आपको ईमेल पर कांटेक्ट करूंगा और आपसे आपके टाइम के अकॉर्डिंग आपके साथ कॉल शेड्यूल करूंगा जो थर्टी फर्स्ट मार्च तक कभी भी हो सकती है। अब नेक्स्ट राउंड के लिए यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, जो नेक्स्ट राउंड होगा हमारा मार्च का हमने स्किप किया है, हम फर्स्ट वीक से अगेन अप्रैल में स्टार्ट करेंगे। जो नेक्स्ट राउंड होगा वहाँ पर हंड्रेड ट्रेडर्स को अगेन demo account challenge दिया जाएगा। जो ट्रेडर वहाँ पर क्वालिफाई करेंगे उनको फिर फंडिंग प्रोवाइड किया जाएगी। अब क्या फंडिंग है, क्या रूल्स है, इस बार मैं यूट्यूब पर लाइव आपको सब कुछ बताऊंगा, क्या रूल्स है जो आपको फॉलो करने हैं और कोई भी पार्टिसिपेट करेगा, मैं वेबिनार के थ्रू नहीं, यूट्यूब के थ्रू हम इसको करेंगे। So wait for YouTube video और नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए और इंस्टाग्राम पर भी स्टोरी जो आएगी अपडेट कि कब वीडियो आने वाला है, तो इंस्टाग्राम पर सब्सक्राइब कर लीजिए forex डॉट Salary, और उसमें केवल हंड्रेड ही ट्रेडर पार्टिसिपेट कर सकते हैं और ये बहुत ही जल्दी फिल हो जाता है। तो मेक श्योर जब ये वीडियो आए फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में तो आप वहां पर इस पर साइन अप करें और इसमें पार्टिसिपेट कर सकें। Congratulation to all twelve traders जो नेक्स्ट राउंड के लिए क्वालिफाई किए हैं और होपफुली आप में से ही मुझे कुछ पाँच से छः ट्रेडर अच्छे ट्रेडर मिल सके हैं जिनके साथ हम लॉन्ग टर्म के लिए कॉर्पोरेट कर सकें। तो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।